नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट अपडेट चैनल में आप सभी प्यारे दोस्तों का दिल से स्वागत है। आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में हम बात करने वाले हैं go airlines आईपीओ से जुड़ी दो अहम अपडेट के बारे में। वीडियो काफ़ी ही यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव है क्योंकि हमारी टीम ने काफ़ी ही ज़्यादा स्टडी और रिसर्च करके एक रिपोर्ट पेश की है और ये रिपोर्ट आपको कभी मिस नहीं करनी है क्योंकि go airlines आईपीओ से जुड़ी दो ऐसी अपडेट हम इसी वीडियो में देने वाले हैं। यदि इस आईपीओ में अलॉटमेंट हो गया तो दोस्तों पैसा इन्वेस्टर का तीन गुना बनने वाला है। तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में। और इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी है, यदि आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि हर एक आईपीओ से जुड़ी छोटी से भी छोटी अपडेट यानी कि ग्रे मार्केट प्रीमियम में हुई छोटी सी हलचल को भी हम तुरंत अपडेट देते हैं। अलॉटमेंट स्टेटस के बारे में हमारी टीम काफ़ी ही ज़्यादा ट्रैकिंग करके आपको सटीक तरीके से अलॉटमेंट स्टेटस का नोटिफिकेशन देती है। और दोस्तों लिस्टिंग डे की धमाकेदार सक्सेसफुल स्ट्रेटेजी लिस्टिंग डे के ठीक पहले रात के 9 बजे हमारी चैनल पे आ जाती है और आज तक दोस्तों हमारी टीम का रिकॉर्ड है। अभी तक हमारी जिस तरह की सक्सेसफुली लिस्टिंग डे की स्ट्रेटेजी रही है उसी हिसाब से ही हर एक आईपीओ लिस्ट हुआ है। अब बात करते हैं इस आईपीओ में होने वाली धमाकेदार लिस्टिंग के बारे में। दोस्तों इस आईपीओ से जुड़ी ग्रे मार्केट प्रीमियम की अपडेट आपको चौंका देने वाली है। अभी इस आईपीओ की ऑफिशियली डेट का अनाउंस नहीं हुआ है, फिर भी दोस्तों ग्रे मार्केट प्रीमियम में आग लग चुकी है। उसका सबसे बड़ा यदि कोई रीज़न है तो वो है दोस्तों इस कंपनी का फंडामेंटल स्टेटस और फाइनेंशियल स्टेटस। दोस्तों पिछले 2020 में इस कंपनी ने 470 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट कर लिया था और मार्च 2020 में दोस्तों 1270 करोड़ का प्रॉफिट इस कंपनी ने बना लिया है और इस साल में दोस्तों काफ़ी ही ज़्यादा प्रॉफिट में रहने वाली है। दोस्तों इस कंपनी का फाइनेंशियल इतना स्ट्रांग है कि आने वाले लिस्टिंग डे पे दोस्तों इस कंपनी का अलॉटमेंट जिसको हो जाता है तो उसका पैसा दो या तीन गुना भी बन जाएगा। लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करने लायक कंपनी है। और दोस्तों इस नाम से भी आपको पता होगा कि गो एयरलाइंस एयरलाइंस से जुड़ी कंपनी है। इसके लिए इसके लिए आपको कुछ डिटेल सर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि एयरलाइन से जुड़ी काफ़ी ही ज़्यादा बिग कंपनी ये बन चुकी है। ये आईपीओ दोस्तों रजिस्टर हुआ है, लिंकिंग टाइम पे रजिस्टर हो चुका है। लिस्टिंग बीएसई और एनएसई दोनों पे होने वाली है। और जैसे ही ग्रे मार्केट प्रीमियम में यदि कोई उछाल आता है दोस्तों हम इसी चैनल पे अपडेट वीडियो लाते हैं।
तो गो एयरलाइंस में यदि आप इंटरेस्टेड हो तो दोस्तों जैसे ही इसकी ऑफिशियली डेट अनाउंस होगी हम आपको अपडेट दे देंगे। और कैसे भी करके दोस्तों इस आईपीओ में अप्लाई करना मस्ट है, क्योंकि यदि अप्लाई में अलॉटमेंट मिल गया तो दोस्तों शॉर्ट टाइम में काफ़ी ही ज़्यादा प्रॉफिट देने वाला ये आईपीओ बन सकता है। ऐसे ही हर एक आईपीओ की इम्पोर्टेंट अपडेट के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर ही देना। Thank you so much. जय हिंद।